नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारा यूट्यूब चैनल दीपक लेक्चरर में। तो आज की इस वीडियो में क्लास ट्वेल्व हिंदी का चैप्टर नंबर फोर जो आपका है Ardhnarishnarishwar, जिसके लेखक हैं रामधारी सिंह दिनकर, इसको हम लोग अच्छे से पढ़ने वाले हैं और एक ही वीडियो में हम लोग इसको समाप्त कर देंगे। सारा चीज़ यहाँ पे आपको बताया जाएगा। सबसे पहले रामधारी सिंह दिनकर का जीवन परिचय, उसके बाद हम लोग इस चैप्टर का समरी देखेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, Subjective क्वेश्चन को देखने वाले हैं। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका यह वीडियो होने वाला है। तो अगर आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। आपको यह चैप्टर दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आपको यहाँ पे कुछ भी चीज़ बचा नहीं रहेगा। तो चलिए आज की इस लेक्चर की शुरुआत कर लेते हैं। अगर आप लोग इसका Pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार के डाउट होता है तो आपको यहाँ पे जो Watsapp नंबर दिया गया है उस पर मैसेज कर सकते हैं, अपना सारे डाउट को क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूं तो आप लोग केवल वीडियो को शेयर केवल कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं सबसे पहले रामधारी सिंह दिनकर का जीवन परिचय। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आना फिक्स है। तो देखिए रामधारी सिंह दिनकर को बहुत ही फेमस कवि है, हमारे देश के राष्ट्रीय कवि भी माना जाता है। तो रामधारी सिंह दिनकर का जो जन्म है तेईस सितंबर 1908 को हुआ था। कब? तेईस सितंबर 1908 को रामधारी सिंह दिनकर का जन्म हुआ था और उनका निधन, उनका देहांत 24 अप्रैल 1974 को हुआ था। कब? 24 अप्रैल 1974 को रामधारी सिंह दिनकर का निधन हो गया था, देहांत हो गया था। इसके पिछले वाले चैप्टर में भी हम लोगों को यहाँ पे बताया गया था, जब जयप्रकाश नारायण को वह क्या सुना रहे थे, अपनी कविताओं को सुना रहे थे, उसी समय इनका दिल का दौरा पड़ गया था, जिनके कारण इनका देहांत हो गया था। तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म सिमरिया बेगूसराय बिहार में हुआ। कहाँ पे दोस्त? रामधारी सिंह दिनकर हमारे बिहार के ही रहने वाले थे। उनका जन्म स्थान सिमरिया बेगूसराय बिहार में पड़ता है। आगे देखिएगा, आगे यहाँ पे क्या दिया गया है, रामधारी सिंह दिनकर के जो माता थी उनका नाम था मनरूप देवी और उनके पिता का नाम था रवि सिंह। तो आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है कि रामधारी सिंह दिनकर के माता जी का नाम था मनरूप देवी, उनके पिताजी का नाम था रवि सिंह। आगे देखते हैं, रामधारी सिंह दिनकर की जो पत्नी का नाम था श्यामवती देवी। क्या नाम था? श्यामवती देवी। तो आप लोगों को याद रखना है, आपके बोर्ड एग्जाम में आता है कि रामधारी सिंह दिनकर के पत्नी का वाइफ का क्या नाम था, तो श्यामवती देवी। तो आपको याद रखना है। आगे यहाँ पे देखते हैं, आगे यहाँ पे क्या बताया गया है कि रामधारी सिंह दिनकर अपने बचपन में यानी छोटा में अपने गांव में ही यानी अपने गांव में मोहल्ले में ही उसके आसपास क्या किए, अपनी पढ़ाई को किए।
1928 में Mokama Ghat railway high school से मैट्रिक किए, यानी 1928 में मोकामा घाट रेलवे हाई स्कूल से उन्होंने टेंथ की परीक्षा पास किए। 1932 में पटना कॉलेज से बीए ऑनर्स किए, यानी बीए यानी ग्रेजुएशन किए। कौन सब्जेक्ट से? तो इतिहास से, हिस्ट्री से किए थे। तो आप लोगों को इतना बात समझ में आ रहा होगा कि जो रामधारी सिंह दिनकर थे 1928 में अपने घर के पास में कहाँ था, मोकामा घाट रेलवे हाई स्कूल से टेंथ की परीक्षा पास किए। 1932 में पटना कॉलेज से बीए ऑनर्स यानी हिस्ट्री से किए, यानी उनका मेन सब्जेक्ट क्या था, हिस्ट्री था। तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आगे यहाँ पे देखिएगा, आगे यहाँ पे क्या दिया गया है उनके वृत्ति के बारे में। तो यहाँ पे क्या है, वह क्या रहे थे दोस्तों, प्रधाना अध्यापक भी रहे, H E school Barbigha, sub registrar, sub director, जन संपर्क विभाग एवं बिहार विश्वविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर, भागलपुर विश्वविद्यालय में उपकुलपति, हिंदी सलाहकार के रूप में भी कार्य साहित्य किया। यहाँ पे कौन किया दोस्त, यहाँ पे जय यानी रामधारी सिंह दिनकर। उनकी जो अभिरुचि थी 1925 में क्या हुआ दोस्त, छात्र सहोदर में पहली कविता प्रकाशित, यानी उन्होंने क्या किया, रामधारी सिंह दिनकर ने 1925 में उनकी सबसे पहली कविता प्रकाशित हुआ था। कौन सा, तो वहाँ पे उनकी सबसे पहली कविता जो प्रकाशित हुआ था उसका नाम था छात्र सहोदर। यह क्वेश्चन आता है कि रामधारी सिंह दिनकर का प्रकाशित सबसे पहला कविता कौन है, तो छात्र सहोदर। तो आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ रहा होगा। और कब प्रकाशित हुआ था, तो 1925 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। कहाँ में हुआ था, पटना में। उसके बाद प्रकाश, प्रकाश यहाँ पे प्रकाशित किए बेगूसराय में। यहाँ पे उसके बाद प्रतिमा कन्नौज में छात्र जीवन में अनेक रचनाएं प्रकाशित। 21 वर्ष की अवस्था में पहली कविता पुस्तक प्रणभंग प्रकाशित हुआ। यहाँ पे देखिए रामधारी सिंह दिनकर बचपन से ही कविताओं को लिखा करते थे, बहुत सारे कविताओं को लिखा करते थे। सबसे पहले उन्होंने छात्र सहोदर लिखा, उसके बाद वह पटना में प्रकाशित हुआ। उसके बाद प्रकाश एक कविता का नाम है बेगूसराय में, प्रतिमा कन्नौज में, और वह छात्र जीवन से ही कविताओं को लिखा करते थे। और जब उनकी 21 वर्ष उम्र हो गई थी तो उन्होंने एक कविता पुस्तक निकाला जिसमें बहुत सारे कविताओं का संग्रह था, जिसका नाम था प्रणभंग। तो यह क्वेश्चन आ जाता है कि प्रणभंग किस चीज़ का संग्रह है, तो प्रणभंग यहाँ पे कविताओं का संग्रह है जिसमें रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखा गया बहुत सारे कविताओं को यहाँ पे लिया गया है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको क्वेश्चन भी बताता चल रहा हूँ कि आपके बोर्ड एग्जाम में किस तरह का क्वेश्चन आता है। बढ़ते हैं आगे। तो आगे यहाँ पे देखिएगा, उनके बहुत सारे पुस्तकें के बारे में, बहुत सारे कविताओं के बारे में यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे क्या है, प्रमुख काव्य कृतियाँ, यानी प्रमुख काव्य यानी कविताओं से रिलेटेड कृतियाँ कौन सा है? प्रणभंग उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ, पहला इनके द्वारा प्रकाशित क्या था, कविताओं का संग्रह था। इसके बाद रेणुका 1935 में प्रकाशित हुआ, हुंकार 1938 में, यहाँ पे रसवंती 1940 में, कुरुक्षेत्र 1946 में। पूछता है कि कुरुक्षेत्र किसके द्वारा लिखा गया है, तो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा। रसी मर्थी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा 1952 में प्रकाशित हुआ था। नील कुसुम 1954 में, उर्वशी 1961 में, यह भी इंपॉर्टेंट है उर्वशी, इस पर रामधारी सिंह दिनकर को पुरस्कार भी मिला था। परशुराम की प्रतीक्षा 1963 में, यहाँ पे कुमलता और हारे को हरिराम 1970 में, यह सब क्या है, कविताएं हैं जो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा प्रकाशित किया गया था। तो आपको यहाँ पे याद रखना है। उनके द्वारा बहुत सारे गद्य यानी गद्य कृतियाँ का मतलब होता है कहानी से रिलेटेड कृतियाँ को भी उन्होंने प्रकाशित किया, जैसे मिट्टी की ओर, Ardhnarisvara क्या है यानी निबंध है, कहानी है, संस्कृत के चार अध्याय, यह सब क्या है उनके द्वारा प्रमुख क्या है, गद्य कृतियाँ हैं। काव्य की भूमिका यानी काव्य का मतलब आप लोग जानते हैं, काव्य की भूमिका हमारे जीवन में क्या है, कविताओं की भूमिका हमारे जीवन में क्या है, यह सब क्या है उनके द्वारा लिखा गया गद्य कृतियां हैं। बट पीपल शुद्ध कविता की खोज 1966 में प्रकाशित हुआ। इसके बाद देखिए रामधारी सिंह दिनकर ने कौन सा और यहाँ पे पुस्तक का प्रकाशित किए थे। दिनकर की डायरी 1973 में प्रकाशित हुआ। तो यह भी पूछता है कि दिनकर की डायरी किसके द्वारा लिखा गया है, तो रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा 1973 में प्रकाशित हुआ था। उनके मृत्यु के एक साल पहले ही प्रकाशित किए थे दिनकर की डायरी। तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। आगे यहाँ पे देखते हैं रामधारी सिंह दिनकर को बहुत सारे पुरस्कार मिला था, बहुत सारे सम्मान मिला था, उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो देखिए संस्कृत के चार अध्याय पर साहित्य अकादमी एवं उर्वशी पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। यहाँ पे क्या पूछता है कि संस्कृत के चार अध्याय पर रामधारी सिंह दिनकर को कौन सा पुरस्कार मिला था, तो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, आपसे पूछता है। और भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना पर मिला, तो उर्वशी नामक रचना पर मिला था। तो आपको यहाँ पे याद रखना है। आगे देखिए दिनकर राष्ट्र कवि के रूप में समादृत है, यानी हमारे जो राष्ट्र कवि के रूप में रामधारी सिंह दिनकर को माना जाता है, यानी रामधारी सिंह दिनकर हमारे राष्ट्र कवि के रूप में माने जाते हैं। राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर जितने बड़े कवि थे उतने ही समर्थ गद्यकार भी थे। यहाँ पे कहने का मतलब है कि रामधारी सिंह दिनकर बहुत अच्छे अच्छे कविताओं को लिखे हैं और उनके साथ साथ वह बहुत अच्छे कहानीकार भी थे, गद्यकार भी थे, निबंधकार भी थे। वे भारतेंदु युग से, यानी वह भारतेंदु युग से प्रहवमान राष्ट्रीय भावधारा के एक महत्वपूर्ण आधुनिक कवि हैं। तो यह भी क्वेश्चन आ जाता है कि रामधारी सिंह दिनकर किस युग के कवि हैं, तो आधुनिक युग के कवि हैं। और वह किसके यानी किस यानी आधुनिक युग के वहाँ पे कवि है कौन, यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर। वह कब से अपनी लेखन कला शुरू किए थे, तो भारतेंदु युग से वह शुरू किए थे और यह आधुनिक काल तक लिखते रहे। आप लोग जानते हैं 1974 में उनकी मृत्यु हुई। यानी बहुत सारे कविताओं को, बहुत सारे गद्य को यहाँ पे लिखा है। तो देखिए आपका यहाँ पे इंट्रोडक्शन था, रामधारी सिंह दिनकर का जीवन परिचय था, जहाँ से आपके बोर्ड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन बनकर आएगा। तो आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। यह याद रखना है कि संस्कृत के चार अध्याय पर उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार, उर्वशी पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। और रामधारी सिंह दिनकर को राष्ट्र कवि के रूप में माना जाता है। वह भारतेंदु युग से अपनी कविताओं को लिखना शुरू किए थे और आधुनिक युग तक वह लिखते रहे। तो आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। यहाँ पे देखिए सारा चीज़ आपको यहाँ पे बता दिया हूँ। अब हम लोगों को यहाँ पे जो पढ़ना है वह क्या है, Ardhnarisvara पढ़ना है। तो चलिए उस पार्ट का हम लोग यहाँ पे समरी समझते हैं। देखिए जो आपका Ardhnarisvara जो आपका चैप्टर है, इसमें क्या बताया गया है। इसमें रामधारी सिंह दिनकर इस निबंध के माध्यम से बताते हैं कि जो हमारा प्राचीन सभ्यता है उसमें नारियों पर, उसमें महिलाओं पर बहुत ज़्यादा पुरुषों के द्वारा अत्याचार होता है। वह नारी को और यहाँ पे जो पुरुष है दोनों को समान दर्शाना चाहते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल की मदद से, बहुत सारे उदाहरण की मदद से कहते हैं कि जो महिला लोग हैं और जो पुरुष लोग हैं दोनों का गुण समान है, वह एक दूसरे से अलग नहीं है। यहाँ पे इसी पर यह पूरा निबंध, पूरा जो आपका Ardhnarisvara चैप्टर है पूरा आधारित है। तो यह चैप्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोगों को समझाने की गारंटी मेरी है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से आपका जो सारांश है, जो आपका समरी है, वह शुरू होता है। क्या यहाँ पे लिखा गया है, Ardhnarisvara के निबंधकार रामधारी सिंह दिनकर हैं। कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर जी कहते हैं कि Ardhnarisvara शंकर और पार्वती का कल्पित रूप है। यानी आपको यहाँ पर डायग्राम दिखाई पड़ रहा होगा आपको थंबनेल पर ही कि Ardhnarisvara क्या है, शंकर और पार्वती का कल्पित रूप है। यानी कहने का मतलब है कि जो वह आपको डायग्राम है, जो फोटो है, उसमें आधा आपका शंकर भगवान है और उसी में आपका आधा पार्वती जी हैं। यहाँ पे यह फोटो की मदद से हम लोगों को यह जानकारी दिया जा रहा है कि जब तक पुरुष और जो महिला है समान नहीं हो जाता, एक दूसरे से मिलजुल कर नहीं रहेगा, उसकी जीवन की खुशियां पूरा नहीं होगा। यानी दोनों एक दूसरे से समान हैं। यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर शंकर और पार्वती का जो कल्पित रूप है Ardhnarisvara, उसी की मदद से समझाना चाहते हैं, जिसका आधा अंग पुरुष और आधा अंग नारी का होता है, आपको यहाँ पे दिखाया गया है। निबंधकार कहते हैं कि नारी पुरुष गुणों की दृष्टि से समान है। यानी यहाँ पे क्या कहते हैं निबंधकार रामधारी सिंह दिनकर यह कहते हैं कि नारी और पुरुष जो है वह गुणों की दृष्टि से समान है। नारी का भी दो हाथ है, पुरुष का भी दो हाथ है, नारी का भी दो पैर है, पुरुष का भी दो पैर है। नारी के अंदर भी वही खून है, पुरुष के अंदर भी वही खून है, यानी दोनों की जो गुण है वह क्या है, क्या है दोस्त, दोनों का गुण समान है। यानी यहाँ पे निबंधकार बताना चाहते हैं एक का गुण दूसरे का दोष नहीं है। यहाँ पे निबंधकार रामधारी सिंह दिनकर हम लोगों को कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति में पुरुष का गुण आ जाए तो वह दोष नहीं है, और कोई पुरुष का गुण अगर नारी में चला जाए तो वह कोई दोष नहीं है, क्योंकि दोनों का गुण तो समान है। प्रत्येक नर के अंदर नारी का गुण होता है, परंतु पुरुष स्त्रैण कहे जाने की डर से दबाए रखता है। यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर क्या कहते हैं कि जो प्रत्येक पुरुष है, प्रत्येक यहाँ पे जो नर लोग है उसके अंदर नारी का गुण होता है। नारी का गुण क्या होता है दोस्त, यानी महिलाओं का गुण क्या होता है, प्रेम होता है, आपका शांति होता है, यह सब क्या है, करुणा होता है, यह सब महिलाओं का गुण है। तो यहाँ पे रामधारी सिंह कहते हैं कि कुछ न कुछ तो हर एक पुरुष में महिलाओं का गुण होता है। जैसे पुरुष में भी किसी से प्यार करने का, किसी से प्रेम करने का गुण होता है, उनको दुख होता है, उनको शांति बनाए रखने का गुण तो अवश्य होता है। तो यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर यही कहना चाहते हैं कि प्रत्येक पुरुष में कुछ न कुछ तो नारी का गुण होता है, और पर, परंतु पुरुष स्त्रैण कहे जाने की दर से उसे दबाए रखता है। अगर नरों में वे विशेषताएं आ जाए तो दया, ममता, सेवा आदि तो उनका अस्तित्व यानी उनका व्यक्तित्व धूमिल नहीं बनता, बल्कि और अधिक निखार जाता है, यानी निखार जाता है या आता है। यहाँ पे कहने का मतलब है कि अगर कोई व्यक्ति में, कोई पुरुष में महिला का गुण आ जाए, जैसे दया, ममता, सेवा आदि, तो जो पुरुष का जो क्या है उसका व्यक्तित्व है वह और अच्छा हो जाएगा, बल्कि उसका अस्तित्व खराब नहीं होगा। यहाँ पे यह कहते हैं उनके अस्तित्व में, उनके जीवन जीने के तरीके में और निखार जाता है और निखार आ जाता है। कहने का मतलब है कि उनका जीवन और अच्छा बन जाता है। यहाँ पे रामधारी दिनकर इन सभी बातों के माध्यम से हम लोगों को यही बताना चाह रहे हैं कि यहाँ पे जो नर है और नारी है दोनों क्या है, एक समान है, यानी दोनों में कोई डिफरेंस, कोई अंतर नहीं है, यानी दोनों एक दूसरे से क्या है, पूरक है। यहाँ पे यही तो कह रहे हैं, तो आपको समझ में आ रहा होगा। आगे देखिएगा, आगे इस निबंध के माध्यम से हम लोगों को क्या बताना चाहते हैं। इसी तरह प्रत्येक स्त्री में भी पुरुष का तत्व होता है। यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि प्रत्येक स्त्री में भी पुरुष का तत्व होता है, पुरुष का गुण होता है, परंतु सिर्फ उसे कोमल शरीर वाली, पुरुष को आनंद देने वाली रचना, घर की दीवारों में रहने वाली मानसिकता से उसे अलग बनाती है। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर क्या कहते हैं कि प्रत्येक महिला के अंदर भी पुरुष का गुण होता है। जैसे अब मान के चलिए पुरुष का गुण क्या है, बाहर जाकर काम करना। तो अब आप लोग बहुत सारे महिलाओं को भी देख रहे होंगे कि खेत खलियान में काम करती है, उनके अंदर भी पुरुष का गुण है, लेकिन महिलाओं उस गुण को छुपाए रखती है। वह कहती है कि मैं तो बहुत कोमल हूँ, मेरे अंदर क्या है, मैं बहुत सुंदर हूँ, मैं पुरुष को आनंद देने वाला हूँ, वह घर से बाहर नहीं निकलेगी। यह सब जो मानसिकता है वह नारी को, यानी यहाँ पे नारी को क्या बनाए रखती है, उनको क्या बनाए रखती है, नारी ही बनाए रखती है, उनको नर के समान दोनों में बराबर नहीं होने देती है। तो यह सब रामधारी सिंह दिनकर हम लोगों को यह बताना चाहते हैं कि नर और नारी दोनों समान है, लेकिन नर के अंदर जब नारी का गुण आता है वह उसको छुपाए रखता है, और पुरुष का जो गुण है नारी के अंदर जाता है तो जो नारी लोग है वह भी उसको छुपाए रखती है। जैसे वह बाहर कमाने नहीं जाएगी, वह अपने पति पर डिपेंड रहेगी कि जो मेरा पति है वह कमा कर लाएगा तभी मैं खाऊंगा, ऐसा हो रहा है। यानी रामधारी सिंह दिनकर हम लोगों को यही कहते हैं कि नर और नारी दोनों समान है और इसलिए इसे दुर्बल कहे जाने लगा है। यानी जो नारी लोग है दोस्तों वह बाहर तो कमाए जाएगी नहीं, वह कोमल शरीर अपनी सुंदरता को दिखाएगी। यानी इन सभी कारणों की मदद से जो नारी लोग है उसको दुर्बल यानी कमजोर बताया जाता है और पुरुष लोग को यहाँ पे बलवान शक्तिशाली बताया जाता है। समय बीतने के साथ ही पुरुषों ने महिलाओं के अधिकार को दबाता गया। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे ऐसे पुरुषों ने महिलाओं को जो गुण है, महिलाओं का जो अधिकार है उसको दबाता गया। यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर हम लोगों को जब निबंध आप लोग पढ़िएगा उसमें आदिकाल के बारे में बताते हैं कि जब पृथ्वी पर मानव जाति का क्या हुआ था, जन्म हुआ था, मानव जाति पहले जब आया था उस समय नर और नारी में इतना डिफरेंस नहीं था, उस समय नर और नारी दोनों समान थे। यानी जब मान के चलिए पृथ्वी पर पुरुष का जन्म हुआ होगा, महिला और पुरुष आया होगा, उस समय तो नर और नारी दोनों समान ही थे क्योंकि दोनों साथ ही रहते थे। अगर खाने की ज़रूरत है तो दोनों जाकर लाएंगे, अगर किसी से बचना है, कोई जानवर उन पर अटैक कर रहा है तो दोनों मिलकर अपनी जान को बचाएंगे। लेकिन आज क्या हो गया है, आज जो आधुनिक युग है, यानी आज जो बहुत सारे आज का जो युग है उसमें क्या है कि यानी नारी को घर में रहने का काम कर रहा है, यानी घर के काम को देख रहा है, और पुरुष जो लोग हैं वह बाहर के कामों को देखेंगे, और नारी को यहाँ पे दुर्बल कमजोर समझा जा रहा है। तो आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत नहीं। आगे यहाँ पे समझिएगा, आगे यहाँ पे क्या है, पुरुष और स्त्री के बीच अधिकार और हक का बंटवारा हो गया। यानी पुरुष और स्त्री के बीच हक का बंटवारा होने का मतलब है कि पुरुष लोग खेत खलियान में काम करेगा और जो महिला लोग हैं वह घर के काम करेगा।
महिलाओं को सिर्फ सुख का साधन समझा जाने लगा। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि महिलाओं को जो पुरुष लोग हैं वह केवल और केवल सुख का साधन समझते हैं, उन पर बहुत ज़्यादा अत्याचार का तो उसको घर में ही रहने के जैसे कहेंगे उससे सुनना है, उसको अपने मर्जी से कुछ भी नहीं करना है। यानी उसको कहेगा कि खाना बनाओ तो खाना बनाना है और नहीं तो उसको पिटाई होगा। निबंधकार कहते हैं कि आदि मानव और आदि मानवी होते तो उन्हें अफसोस होता कि मैंने तो नारी में अंतर नहीं किया। यानी आदि मानव यानी पुराने युग का यहाँ पे एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं कि जब पृथ्वी पर मानव का जन्म हुआ था उस समय तो नर और नारी में इतना क्या था, डिफरेंस नहीं था। अगर आज भी आदि मानव होता तो उनको बहुत दुख होता कि जब मैं जन्म लिया था उस समय नर और नारी दोनों समान था, लेकिन आज के जो लोग हैं, आज के जो नर और नारी हैं, दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। नारियों को दबाया कर रखा जाता है, उनको दुर्बल समझा जाता है। हम साथ साथ रहें, पशु और पक्षियों में भी नर और नारी होते हैं, लेकिन वे नारियों पर कोई भेदभाव नहीं किया। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर हम लोगों को पशु और पक्षी का एग्जाम्पल देते हुए कहते हैं कि पशु और पक्षी में भी नर और नारी होता है, लेकिन पशु और पक्षी में यहाँ पे क्या होता है, दोनों में कोई भेदभाव नहीं है। आप लोग चिड़िया को देखे होंगे, चिड़िया अगर दो रहेगा, एक नर और एक नारी, तो अगर खाना लाना रहेगा तो दोनों साथ ही जाएगा, अगर कुछ भी काम करना होगा तो दो, दोनों साथ ही जाएगा, अगर किसी से लड़ना है बचना है तो दोनों साथ ही मिलजुल कर काम करेगा। लेकिन नर और नारी जो हमारे मनुष्य जीवन है उसमें ऐसा नहीं है, यानी इसमें बहुत ज़्यादा भेदभाव है। तो आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा। आगे देखिए, आगे यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर किसका एग्जाम्पल देते हैं। दिनकर जी स्त्री के प्रति टैगोर, यानी आप लोग रविंद्रनाथ टैगोर के नाम सुने होंगे। यानी यहाँ पे बहुत सारे जो हमारे बहुत बड़े-बड़े कवि हुए, जैसे रविंद्रनाथ टैगोर, जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद जैसे कवियों ने विचार से असहमत थे। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह का विचार था कि नर और नारी दोनों समान हैं, लेकिन हमारे बहुत बड़े-बड़े जो कवि हैं रविंद्रनाथ टैगोर, जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद, उन्होंने कहा कि नहीं, नर और नारी दोनों समान नहीं है, बल्कि इन सभी कवियों ने नारी को नीचा दिखाया है। उसकी नारी के प्रति कोमलवादी रूमानी दृष्टि का विरोध करते थे। प्रेमचंद ने कहा कि जब पुरुष नारी का रूप लेता है तो देवता बन जाता है और जब नारी पुरुष का रूप लेता है तो राक्षसी बन जाता है। आप लोग प्रेमचंद का नाम सुने होंगे। प्रेमचंद ने महिलाओं को इतना दुर्बल समझा, इतना उन पर क्या कहा, उनके लिए कठोर शब्द का प्रयोग किया कि प्रेमचंद ने कहा था कि जब कोई पुरुष महिला का गुण लेता है तो वह तो देवता बन जाता है, लेकिन जब नारी कोई महिला जब पुरुष का गुण लेता है तो वह राक्षसी बन जाता है। यानी यहाँ पे सीधा सीधा आपको पता चल रहा होगा कि महिलाओं को यहाँ पर दबाने की कोशिश की जा रही है, महिलाओं को वहाँ पे नीचा दिखाने की कोशिश की जा रही है। यानी प्रेमचंद जो कवि था उन्होंने महिलाओं को नीचा दिखाया। इन सभी के मत से जो रामधारी सिंह दिनकर है वह असहमत थे।
दिनकर जी कहते हैं कि यह सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई माला है। पुरुष अब नारियों से कहने लगा है कि तुम्हें घर से निकलने की ज़रूरत नहीं है। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि यह सब बातें तो सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, यानी कोई नारी के बिना हम लोग नहीं जी सकते हैं, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई माला है। लेकिन और पुरुष लोग नारियों को क्या कहते हैं कि तुम्हें तो अब घर से निकलने की ज़रूरत नहीं है, यानी तुम्हें तो केवल और केवल घरों के काम में ही रहना है, मैं अकेला काफ़ी हूँ। यानी जो पुरुष लोग कहता है कि मैं अकेला काफ़ी हूँ, क्योंकि नारी को कीड़ा का वस्तु मानता है, यानी जो पुरुष लोग है वह नारी को कीड़ा का वस्तु यानी खेलने का वस्तु मानता है, जिसे धूल यानी जिस पर धूल कण न लग जाए, यानी जिस पर धूल कण न लग जाए, यानी जो पुरुष लोग है वह नारियों को कीड़ा का वस्तु, खेलने की वस्तु मानता है, इंजॉय करने की वस्तु मानता है, जिसके कारण उनको घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता है। और क्योंकि वह खेलने की वस्तु है तो वह गंदा नहीं हो सकता, उस पर धूल कण नहीं बिछा सकता है, इसलिए नारी लोगों को यहाँ पे घर से बाहर जाने नहीं देता है। कौन? पुरुष लोग। क्योंकि जब नारी लोग घर से बाहर निकलकर काम करने लगेगा तो पुरुष का जो वैल्यू है वह कम हो जाएगा, उनकी शक्तियों का वैल्यू कम हो जाएगा, जिसके कारण वह नारी को घर से बाहर नहीं निकलने देते हैं। तो आपको समझ में आ रहा होगा। आगे हम लोग देखते हैं और थोड़ा सा और बचा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, निबंधकार कहते हैं कि प्रत्येक नर को एक हद तक नारी और नारी को एक हद तक नर बनना भी आवश्यक है। यानी यहाँ पे निबंधकार रामधारी सिंह दिनकर यह कहते हैं कि प्रत्येक नर को एक हद तक नारी बनना आवश्यक है। यहाँ पे कहने का मतलब है कि अगर प्रत्येक जो नर है वह नारी नहीं बनेगा, अपने नारी का गुण को अपने अंदर नहीं लाएगा, तो उसके जो हृदय है उसमें करुणा नहीं रहेगा, दया नहीं रहेगा और वह किसी दूसरे का सेवा नहीं कर पाएगा। इसलिए प्रत्येक पुरुष को भी नारी का गुण लेना आवश्यक है और प्रत्येक नारी को नर का गुण भी लेना आवश्यक है। क्यों? कि अगर नारी लोग पुरुष का गुण नहीं लेगा तो वह जब उसके पति का देहांत हो जाता है तो आप लोग गांव में देखे होंगे कि उस पर बहुत ज़्यादा विपत्ति आ जाता है। अगर उसके अंदर पुरुष का गुण होगा तो वह किसी न किसी तरह से बाहर जाकर किसी न किसी तरह से अपने खाना पीना खा लेगा और वह किसी दूसरे से भी सुरक्षा अपने आप को कर पाएगा। यानी प्रत्येक नारी को भी पुरुष का गुण अपनाना चाहिए। गांधी जी ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में भी नारीत्व का साधना की थी। यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि जो हमारे महात्मा गांधी, जो हमारे लेखक हैं, हमारे बहुत बड़े क्या हैं, कवि भी हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे निबंध को लिखा है, आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे। यानी गांधी जी ने भी अंतिम दिनों में जब वह बूढ़ा हो गए थे, भारत को स्वतंत्र करा दिए थे, उस समय वह नारीत्व का भी साधना किए थे। उनकी पोती ने उन पर जो पुस्तक लिखी है उनका नाम है बापू मेरी माँ।
यानी यहाँ पे महात्मा गांधी ने अपनी पोती की इतना सेवा की है कि उनकी पोती ने उन पर एक पुस्तक लिखा जिसका नाम रखा बापू मेरी माँ। यानी जो मेरी बापू है, जो महात्मा गांधी है, वह मेरी माँ के समान है। तो यहाँ पे यह निबंध समाप्त हो जाता है। आपको समझ में आया कि नहीं आया, अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो देखिए, मैं आपको यहाँ पे फिर से थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि इस निबंध के माध्यम से जो रामधारी सिंह दिनकर है वह नर और नारी को क्या दिखाना चाहते हैं, इक्वल बताना चाहते हैं। कहते हैं कि प्रत्येक नर के अंदर नारी का गुण होना चाहिए और प्रत्येक नारी के अंदर नर का गुण होना चाहिए, तभी उनका जीवन सुखी संपन्न हो पाएगा, अन्यथा उनका जीवन सुखी संपन्न नहीं हो पाएगा। और बहुत सारे एग्जाम्पल की मदद से बताते हैं, बहुत सारे लेखकों का क्या मत है उनको भी बताते हैं, प्रेमचंद का, रविन्द्रनाथ टैगोर का, जयशंकर प्रसाद का, सारे को यहाँ पे बताते हैं। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं। चलिए हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तो आप लोग देखिएगा कि आपसे कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हो पाता है, आपसे एक भी गलत नहीं होगा, आप लोग अच्छे से देखे होंगे तब। यहाँ पे देखिए first number question, first number question देखिए क्या कह रहा है, Ardhnarisvara के निबंधकार कौन है। सबसे सिंपल क्वेश्चन है, तो Ardhnarisvara का रामधारी सिंह दिनकर कौन है, रामधारी सिंह दिनकर, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे आपका अगला नंबर क्वेश्चन है सेकंड नंबर। सेकंड नंबर यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है, दिनकर किस युग के कवि हैं, यानी रामधारी सिंह दिनकर किस युग के कवि माने जाते हैं। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि रामधारी सिंह दिनकर को छायावादोत्तर युग के कवि माना जाता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोगों को याद रखना है। यहाँ पे बहुत सारे लोग सोचेंगे ऑप्शन नंबर ए, लेकिन ऑप्शन नंबर ए नहीं है, क्योंकि रामधारी सिंह दिनकर अपनी कविताओं को लिखना शुरू किए थे भारतेंदु युग से, वह आधुनिक काल तक लिखे, आधुनिक युग तक लिखे, लेकिन वह जो प्रमुख कवि के रूप में विकसित हुए, प्रमुख कवि माने जाने लगे छायावादोत्तर युग में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। देखिए अगला नंबर यहाँ पे आपका क्वेश्चन है थ्री नंबर, Ardhnarisvara किसका कल्पित रूप है। तो Ardhnarisvara जो आपका है दोस्त, वह शिव और पार्वती का कल्पित रूप है, आधा आधा यहाँ पे रूप है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। बढ़ते हैं आगे, तो देखिएगा अपना अगला नंबर क्वेश्चन जो आपका है फोर नंबर। तो फोर नंबर क्वेश्चन है, पुरुष रूप तो वृक्ष बन गया पर नारी को उसने बना दिया। यानी पुरुष जो रूप है, यानी जो पुरुष जो लोग हैं उन्होंने तो अपने आप को वृक्ष की उपाधि दिया और नारी को किसका उपाधि दिया, नारी को क्या बना दिया। तो देखिए पुरुष लोग अपने आप को बलशाली मानता है, पुरुष लोग अपने आप को वृक्ष की समान क्या मानता है, बहुत बड़ा मानता है, लेकिन नारी को उन्होंने लता बना दिया कि तुम मेरा साथ देना है, मैं जैसे तुमको कहूँगा वैसे करना है, यानी नारी को उन्होंने लता बना दिया। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए फाइव नंबर। फाइव नंबर है, कामनी अपने साथ कैसी शांति लाती है? तो यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा कि जो आपका कामनी है वह अपने साथ यामिनी जैसी शांति लाती है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर क्वेश्चन सिक्स नंबर, पुरुष जब नारी गुण लेता है तो क्या बन जाता है? तो यहाँ पे प्रेमचंद ने कहा था कि जब कोई पुरुष नारी का गुण लेता है तो वह क्या बना जाता है? वह देवता बन जाता है। लेकिन जब कोई नारी पुरुष का गुण लेता है तो वह राक्षसी बन जाता है, यह आपको बताया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि आपका है सेवन। सेवन नंबर क्वेश्चन है, नारी जब नर के गुण लेती है तो क्या बन जाती है? तो प्रेमचंद ने क्या कहा था दोस्त कि जब नारी पुरुष का गुण लेता है तो वह राक्षसी बन जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोगों को याद रखना है। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। अगला नंबर यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है एट नंबर। एट नंबर क्या है, किसने कहा कि जब नारी नर का गुण लेता है तो राक्षसी बन जाता है? तो किसने कहा था, तो आप लोग बताइए। तो आपका जो कवि प्रेमचंद है उन्होंने ही कहा था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आपका करेक्ट हो जाएगा। आपको यहाँ पे समरी में बताया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर क्वेश्चन है नाइन नंबर, स्त्री गुणों वाला पुरुष क्या कहलाता है? यानी वैसा पुरुष जिसमें स्त्री का गुण हो उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग स्त्रैण कहते हैं। यहाँ पे देखिए आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग किसको देखे होंगे? आप लोग देखे होंगे वैसे व्यक्ति को जो आपके गांव में होगा, वह पुरुष होते हुए भी वह महिलाओं के प्रति ज़्यादा अट्रैक्ट रहता है, महिलाओं के प्रति ज़्यादा आकर्षित रहता है, वह महिलाएं की तरह व्यवहार करता है, उसी को कहते हैं स्त्रैण। यानी उसी को कहते हैं वह पुरुष होते हुए भी उसके अंदर महिला का गुण है। यानी यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर यहाँ पे क्वेश्चन देखिए टेन नंबर। टेन नंबर क्या है, बुद्ध और महावीर ने स्त्रियों को कौन सा अधिकार दिया था? तो जो महावीर स्वामी थे और जो महात्मा बुद्ध थे उन्होंने स्त्रियों को भिक्षुणी बनने का अधिकार दिया था। यानी महिलाओं को भी क्या दिया था? भिक्षुणी बनने का मतलब है कि अगर मंदिरों में, वहाँ पे चर्च में पूजा पाठ करना है, सन्यासी बनने का मतलब होता है भिक्षुणी बनने का अधिकार दिया था। पहले केवल और केवल यह अधिकार पुरुषों के पास था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला नंबर क्वेश्चन है इलेवन नंबर, दिनकर जी का जन्म बिहार के किस जिले में हुआ था? तो आपको बताया गया है कि दिनकर जी का जन्म सिमरिया बेगूसराय बिहार में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, बेगूसराय जिला में हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, तो आप लोगों को यहाँ पे अच्छे से याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर क्वेश्चन है ट्वेल्व, दिनकर जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो रामधारी सिंह दिनकर का जन्म सिमरिया में हुआ था, बेगूसराय। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ बन रहा है, आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा गया है, तो आप लोगों को याद रखना है। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। अगला नंबर यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, थर्टीन, दिनकर का जन्म कब हुआ था? तो रामधारी सिंह दिनकर का जन्म 1908 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1908 में। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। अगला नंबर यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका फोर्टीन, दिनकर की मृत्यु कब हुई थी? तो दिनकर की मृत्यु हार्ट अटैक के कारण हुआ था। कब हुआ था दोस्त आप लोग बताइए। तो दिनकर जी का मृत्यु 1973 में, यानी 1973 यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है तो 1974 में हुआ था। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है क्योंकि यहाँ पे लगभग में माना जाता है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर क्वेश्चन है पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है? सभ्यता का पहला सोपान क्या था? तो देखिए सभ्यता का पहला सोपान का मतलब है कि सभ्यता का विकास कब होने लगा। तो सभ्यता का विकास कृषि का जब विकास हो गया था उसी समय से होने लगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। और जब कृषि का विकास हुआ तो महिलाओं पर यहाँ पे अत्याचार है वह और ज़्यादा बढ़ गया। महिलाओं को केवल और केवल घरों के काम में रहने को इजाज़त दी गया और पुरुष लोग बाहर के काम करने लगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगर आपको यह क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग जाकर जो मैं पूरा पढ़ाया हूँ NCERT बुक को लाइन बाय लाइन उसको जाकर देखिए, उसमें आपको सारा कुछ बताया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी सही है। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन जो कि यहाँ पे आपका है सिक्सटीन, दिनकर जी को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार उनकी किस कृति पर मिली? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोगों को बताया गया है कि रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ जो पुरस्कार है वह उनकी जो क्या है उर्वशी नामक कृतियां पर मिला था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। आपको बोर्ड एग्जाम में यह क्वेश्चन बार बार पूछा गया है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको अच्छे से याद रखिएगा। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। अगला नंबर क्वेश्चन है सेवेंटीन, संस्कृत के चार अध्याय किसकी कृति है? इंपॉर्टेंट है। तो संस्कृत के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखा गया कृति है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ रहा होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर क्वेश्चन है एटीन। एटीन क्या है? बापू मेरी माँ पुस्तक किसने लिखी? तो आपको यहाँ पे बताया गया था कि बापू मेरी माँ बापू की यानी महात्मा गांधी की पोती ने पुस्तक लिखी थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोगों को यहाँ पे ध्यान में रखना है। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन जो कि यहाँ पे आपका है उन्नीस नंबर, कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई है? तो यहाँ पे कौन सी कृति है वह रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई है? तो यहाँ पे कौन है? शुद्ध कविता की खोज, यानी शुद्ध कविता की खोज रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखा गया कृति है। रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखा गया क्या है? आपका एक काव्य है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन जो कि आपका है ट्वेंटी, Ardhnariswar में किस गुण का समन्वय है? तो आप लोग जानते हैं कि अर्धनारीश्वर में क्या बताया गया है, यानी समन्वय का मतलब है कि समानता, तो नारी और पुरुष दोनों के गुणों को यहाँ पे समन्वय को दर्शाया गया है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन। तो अगला नंबर क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन क्या है? कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई नहीं है? इनमें से कौन सी कृति रामधारी सिंह दिनकर की लिखी हुई नहीं है? तो कौन नहीं है? अर्धनारीश्वर है, उर्वशी भी है, कुरुक्षेत्र भी है, लेकिन बातचीत नहीं है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोगों को याद रखना है। अगला नंबर क्वेश्चन देखिए जो कि आपका है ट्वेंटी टू, दिनकर को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो देखिए उर्वशी पर उनको ज्ञान यानी ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था और संस्कृत के चार अध्याय पर उनको क्या प्राप्त हुआ था? साहित्य अकादमी पुरस्कार। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिएगा अगला नंबर क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, कौन सी कृति दिनकर की नहीं है? तो इनमें से कौन सी कृति दिनकर की नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको बताइए। तो यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि कुरुक्षेत्र भी है, रसी मर्थी भी है, यहाँ पे आपका नील आपका कुसुम भी है, लेकिन आपका द्वंद्व गीत यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा नहीं लिखा गया है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोग याद रखिएगा। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन जो कि यहाँ पे आपका है ट्वेंटी फोर और लास्ट क्वेश्चन, अर्धनारीश्वर का किस विद्या से संबंध है? तो अर्धनारीश्वर क्या है दोस्त? आपका निबंध है, आपका यहाँ पे एसे है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ यहाँ पे आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन समाप्त होता है। यहाँ पे जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता था सारे को यहाँ पे करा दिया हूँ और इसी में से आपके बोर्ड एग्जाम में एक से दो ऑब्जेक्टिव फिक्स है, क्योंकि हर वर्ष एक से दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हर एक चैप्टर से पूछा जाता है। तो आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं अपने Subjective क्वेश्चन को, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग इसको तो अच्छे से समझिएगा। अगर आप लोग इतना वीडियो को देख लिए हैं तो थोड़ा सा और अपना धैर्य को बनाए रखिए, आपका यह पूरा चैप्टर ही समाप्त होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या है, यदि संधि की वार्ता कुंती और गंधारी के बीच हुई होती तो बहुत संभव था कि महाभारत न मचता। लेखक के इस कथन से आप सहमत हैं? अपना पक्ष को यहाँ पे रखें। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन का कहने का मतलब है कि जो महाभारत इतना बड़ा जो आपका क्या हुआ युद्ध हुआ, अगर इसमें दो यहाँ पे औरतों के बीच, दो महिलाओं के बीच अगर यहाँ पे संधि होता, संधि किसके बीच हुआ था? आपका भगवान श्री कृष्ण के बीच और यहाँ पे दुर्योधन के बीच, दोनों क्या था? दोनों यहाँ पे पुरुष था। लेकिन यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि अगर यही संधि कुंती और गंधारी के बीच हुई होती तो यह महाभारत न मचता। लेखक के इस कथन का आप लोगों को यहाँ पे अपना पक्ष रखना है। तो चलिए हम लोग इसका आंसर देखते हैं, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्त। यहाँ पे क्या बताया गया है, कुंती और गंधारी दोनों स्त्रियां थीं। आप लोग जानते हैं कि कुंती और गंधारी दोनों स्त्रियां थीं। दिनकर जी के विचार से स्त्री तत्व सर्जनात्मक होता है, यानी दिनकर जी कहते हैं कि स्त्री तत्व क्या है, सर्जनात्मक है। यानी स्त्री जो तत्व है, जो महिलाएं लोग हैं, उसके अंदर जैसे ध्वंस, विनाश, युद्ध जैसी पुरुषवादी गतिविधियों के समानांतर सृजन, निर्माण, शांति और प्रेम का आधारभूत तत्व है। यहाँ पर देखिए आप लोगों को क्या समझाया गया है कि जो पुरुष लोग हैं ना, उसके अंदर एक दूसरे से लड़ने की बहुत ज़्यादा चाहत होती है, उसके अंदर किसी को विनाश कर देना, यह सब पुरुषवादी क्या है आपका, उसके अंदर गुण है। लेकिन जो महिलाओं का गुण उसके विपरीत है, जो महिला लोग होता है वह लड़ना नहीं चाहती है, वह युद्ध करना नहीं चाहती है, बल्कि इसके उल्टा उसके अंदर सृजन, निर्माण, शांति और प्रेम का क्या होता है, उसके अंदर भंडार होता है। यानी उसके अंदर ही यह सब क्या है, सेवा करने की, प्रेम करने की, शांति करने की गुण होता है। अतः महाभारत का युद्ध जो दो पुरुषों कृष्ण और दुर्योधन के बीच वार्ता के चलते हुआ, अगर उसकी जगह संधि वार्ता और कुंती यानी वार्ता कुंती और गंधारी के बीच होती तो यह महाभारत न मचता। क्योंकि स्त्री जो तत्व होता है वह क्या होता है दोस्त, यानी जो स्त्री तत्व होता है वह शांति, क्षमा, दया की भावनाओं से संबंधित होता है। यानी यहाँ पे कहने का मतलब है, रामधारी सिंह दिनकर यह कहते हैं कि अगर यहाँ पे जो संधि है वह दुर्योधन और भगवान श्री कृष्ण के बीच हुआ, दुर्योधन नहीं मान रहा था और कृष्ण भी बलवान थे ही क्योंकि पुरुष थे, तो उन्होंने कहा कि नहीं, नहीं होगा तो पूरा महाभारत होगा। लेकिन इसके उल्टी अगर यहाँ पे जो संधि है वह कुंती और गंधारी के बीच होती तो दोनों यहाँ पे स्त्री है, जिसके कारण स्त्री तत्व क्या चाहती है, शांति चाहती है, क्षमा चाहती है, दया चाहती है, तो यह महाभारत न मचता, यानी यह महाभारत का इतना बड़ा युद्ध नहीं होता। और इस पक्ष से हम लोग भी सहमत हैं, क्योंकि रामधारी सिंह दिनकर की पक्ष से हम लोगों को भी ऐसा ही मालूम पड़ता है। तो यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखिएगा आपका यहाँ पे second number question, second number question क्या है, पुरुष और नारी के बीच गुणों का बंटवारा किस प्रकार हुआ और उसका प्रभाव क्या हुआ, यहाँ पे आपको बताना है। तो आप लोग जानते हैं कि जब यहाँ पे जब आदि मानव थे उनके बाद जब सभ्यता आगे बढ़ने लगी तो यहाँ पे पुरुष का गुण और महिलाओं का गुण का बंटवारा हो गया। वहाँ पे क्या हो गया, दोनों का गुणों का बंटवारा हो गया और वह किस प्रकार हुआ, उसका क्या प्रभाव पड़ा, तो चलिए समझते हैं। यहाँ पे उत्तर क्या है, नारी समझती है कि पुरुष के गुण सीखने से उसके नारीत्व में वटा लग जाएगा। वटा का मतलब है उसको हानि पहुंचेगा। इसी प्रकार पुरुष भी स्त्री ओजित को अपनाकर समाज में स्त्रैण कहलाने से घबराता है। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर यह कहते हैं कि कोई भी जो नारी है वह पुरुष के गुणों को अपनाना नहीं चाहती है, क्योंकि अगर वह पुरुष के गुणों को अपनाएगा तो उसके रूप में, उसकी सुंदरता में हानि पहुंचेगा, वटा लग जाएगा। इसी प्रकार कोई भी जो पुरुष है वह स्त्री के गुणों को नहीं अपनाता है, क्योंकि अगर वह स्त्री के गुणों को अपनाएगा तो उसको समाज बहुत ज़्यादा भला बुरा कहेंगे कि तुम तो क्या हो, तुम तो स्त्री के प्रति ज़्यादा आकर्षित होता हो, यह सब कहने लगेगा, उसको बहुत ज़्यादा सब बेइज्जती करेगा, जिसके कारण पुरुष लोग भी महिलाओं को गुण को नहीं अपनाता है। बस यही पुरुष और नारी के बीच गुणों का बंटवारा हो गया और इसी प्रकार से पुरुष और नारी के गुणों का बंटवारा हो गया। पर बंटवारा एक तरफा है, लेकिन यहाँ पे जो बंटवारा है वह एक तरफा है, यहाँ पे पुरुष की ओर ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए क्या कहते हैं, बंटवारा करते समय पुरुष ने नारी से पूछा ही नहीं और जहाँ उसने चाहा वहाँ उसे बिठा दिया। स्वयं तो वह वृक्ष बन गया और नारी को उसने लता बना डाला। स्वयं तो वह वृक्ष बन गया और नारी को कली मान लिया। क्या कली? उसी समय से धूप पुरुष और छाया नारी बन गई, ग्रीष्म नर और वर्षा नारी रही। यहाँ पे देखिए रामधारी सिंह दिनकर हम लोगों को एग्जाम्पल की मदद से बताते हैं कि जब गुणों का बंटवारा हो रहा था तो यहाँ पे नर लोग ने नारी से कुछ नहीं पूछा और खुद जितने भी अच्छाइयाँ थी, जितने भी उनको अच्छा लगा सब अपनी तरफ ले लिया और जितनी भी बुराइयाँ थी वह नारी के प्रति थोप दिया। नारी को क्या कहा कि मैं वृक्ष हूँ, तुम उसकी लता हो, मैं क्या हूँ, वृक्ष का डाल हूँ, तुम उसकी कली हो, और मैं धूप हूँ, तुम छाया हो, मैं ग्रीष्म हूँ, मनी, मन, मैं गर्मी हूँ, तुम वर्षा हो। यानी नारी को क्या कह दिया, नारी को कीड़ा का वस्तु समझने लगा। कौन? यहाँ पे पुरुष लोग, यानी पुरुष जाति। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा, इस क्वेश्चन का आंसर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला नंबर क्वेश्चन देखिए, थ्री नंबर। थ्री नंबर क्या है, आदि मानव ने नारी पुरुष के अधिकारों का बंटवारा किस प्रकार किया था। तो आप लोग समझिएगा, यहाँ पे अब का जो सभ्यता जो आदि मानव है वह किस प्रकार से नारी और पुरुष के अधिकारों का बंटवारा किया, यानी किस प्रकार किया था, आप लोगों को बताना है। तो चलिए हम लोग इसका आंसर देखते हैं। यदि आज कहीं आदि मानव के दर्शन हो सके तो वह आज की हालत देखकर हैरान उठेगा और सहसा बोल भी पड़ेगा। यानी सहसा का मतलब होता है अचानक बोल भी पड़ेगा, आपस में धूप और चांदनी का बंटवारा हमने नहीं किया था। यानी आपस में धूप और चांदनी का बंटवारा हमने नहीं किया था। कहने का मतलब है कि जब आदि मानव यहाँ पे था तो उन्होंने नर और नारी के गुणों का बंटवारा नहीं किया था। हम तो साथ साथ जन्मे थे तथा धूप और चांदनी में, वर्षा और गर्मी में साथ ही घूमते थे।
यही नहीं, भोजन इकट्ठा करने के भी हम साथ ही निकलते थे और अगर कोई जानवर हम पर टूट पड़ता तो हम एक साथ उनका सामना भी करते थे। उसी समय पुरुष बलिष्ठ था और नारी भी दुर्बल नहीं थी। यानी जब यहाँ पे आदि मानव था तो उन्होंने पुरुष और नारी दोनों को समान दर्शाता था, दोनों एक दूसरे को इक्वल समझते थे। लेकिन आज के युग में नारी को नीचा और पुरुष को ऊंचा दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार आदि मानव के लिए यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि आदि मानव ने तो दोनों साथ साथ खाना लाते थे, दोनों साथ साथ खाते थे, कोई उन पर जानवर अटैक करता था तो दोनों साथ साथ बचा करते थे। लेकिन आज ऐसा नहीं है। आज जब पुरुष अपने पति, अपनी पत्नी को लाकर कुछ खाना बनाने के लिए देगा, उसी को यहाँ पे पत्नी बनाएगा, वह खाना लाने के लिए बाहर कमाने के लिए नहीं जाएगा। तो यही यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि आदि मानव ने अपने अधिकारों को किस प्रकार से बंटवारा किया था। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन जो कि आपका है काफ़ी छोटा सा क्वेश्चन। पुरुष जब नारी के गुण लेता है तो क्या बन जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग देखिए। जब पुरुष नारी के गुण लेता है तो वह देवता बन जाता है। इसके विपरीत जब नारी नर के गुण सीखती है तब राक्षसी हो जाती है। तो यह क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। यह कवि प्रेमचंद ने इस कथन को कहा था कि जब कोई व्यक्ति पुरुष का गुण यानी जब कोई पुरुष नारी का गुण लेता है तो वह देवता के समान हो जाता है, और जब कोई यहाँ पे नारी पुरुष का गुण लेता है तो वह राक्षसी बन जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर समझ में आ गया होगा। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन जो कि यहाँ पे आपका है फाइव नंबर। नारी की पराधीनता कब से आरंभ हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग देखिएगा। यह क्वेश्चन आपके बिहार बोर्ड में दो तीन बार आया हुआ है, तो आप लोग इसको अच्छे से देखिए। जब मानव जाति ने कृषि का आविष्कार किया तो अपनी जैविक संरचना के कारण नारी श्रम की अनवरत प्रक्रिया से अलग होती गई। इस तरह वह आर्थिक उत्पादन की प्रक्रिया से वंचित हो गई। यहाँ पे कहने का मतलब है कि नारी की पराधीनता मुख्य रूप से जब आरंभ हुई, जब शुरू हुई, जब कृषि का विकास हुआ। जब कृषि का विकास हुआ तो नारी को घर में रहने के लिए कहा गया और जो नर लोग हैं अपने आप को बाहर गया, वह खेत चलाकर यानी खेतों में हल चलाकर चावल गेहूं को उपजाता था और नारी को घर के कामों से यानी बाहर के कामों से वंचित कर दिया गया कि तुम तो केवल घर की काम करो। पुरुष उसको अन्न देने वाला, उसका पोषण करने वाला आश्रयदाता बनता गया। यानी जो पुरुष है वह नारी को धन देने वाला, यानी उसको क्या गेहूं चावल उसको अनाज देने वाला, पोषण करने वाला आश्रय बन गया और जो क्या है उसका दाता बन गया और नारी लोग घर के कामों में सिमट कर रह गई। वह बाहर की दुनिया का हिस्सा बनता गया और औरत घर की दीवारों तक उसकी बनाई जाल में सिमटती चली गई। यानी जो पुरुष लोग का यह कहना है कि जो पुरुष लोग ने जो जाल बिछाया उसमें जो महिला लोग हैं वह सिमट कर रह गई, वह बाहर की काम में नहीं कर पाए। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि यहाँ पे आपका है सिक्स नंबर। स्त्री योजित गुण क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग बताइएगा स्त्री योजित गुण क्या है। तो यहाँ पे देखिए इसका आंसर, Ardhnarisvara निबंध में दिनकर जी का स्त्रियों यानी स्त्रियों जीत भूमि के संबंध में विचार है कि दया, माया, शांति आदि स्त्रियोजित गुण है, यानी स्त्रियों के गुण है जो सृजन, कल्याण, शांति, कला प्रियता, क्षमा, दया आदि रूप में पाए जाते हैं। यह गुण पुरुषों के अंदर भी होते हैं, लेकिन वह स्त्रैण कहे जाने के भय से उजागर नहीं करता है। यदि ये स्त्रियोजित गुण पुरुष के व्यक्तित्व में आ जाए तो वह महान हो सकता है, बिना इसके वह अपूर्ण है। यानी यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि जो महिलाओं का गुण है जैसे दया, शांति, कल्याण, सृजन, यह सब क्या है, स्त्रियोजित गुण है। और पुरुष जाति के अंदर भी स्त्रियोजित गुण होता है, महिलाओं का गुण होता है, लेकिन वह उसको बाहर उजागर नहीं करता है। अगर वह बाहर उजागर कर देगा तो वह महान बन जाएगा और वह क्या है, बहुत ही अच्छा व्यक्ति बन सकता है। यानी स्त्रियोजित गुण क्या है आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं आगे, तो आगे आप लोग समझिएगा यहाँ पे अगला नंबर क्वेश्चन को, जो कि यहाँ पे आपका है seven number. Seven number question क्या है, बुद्ध को नारियों को बौद्ध धर्म में प्रवेश की अनुमति क्यों देनी पड़ी? यानी बुद्ध जो है वह नारियों को बौद्ध धर्म बनने नहीं दिया करता था, उसको भिक्षुणी बनने नहीं दिया करता था, लेकिन बाद में उन्होंने नारियों को भी, महिलाओं को भी बौद्ध धर्म में प्रवेश करने की अनुमति दिया। क्या कारण था, क्यों दिया, चलिए उसको समझते हैं। तो यहाँ पे क्या है, बुद्ध के स्वयं में स्त्रियां पुरुष वर्चस्ववादी समाज व्यवस्था में दबी कुचली, अपेक्षित और दुखी थी। यानी यहाँ पे जब बुद्ध का समय था उस समय स्त्रियों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार होता था, पुरुष का वर्चस्व था, समाज में जो महिलाएं लोग थी उनको दबी कुचली मानी जाती थी और महिलाओं बहुत ज़्यादा दुखी थी। अपने धर्म के उपदेश जिसमें दुखियों के कल्याण की भावना निहित थी के अनुसंग में अपेक्षित और पतिता स्त्रियों पर कृपा करके उन्हें बुद्ध बौद्ध धर्म में प्रवेश दिया। हालांकि बाद में बुद्ध ने स्त्रियों को प्रवेश देने के अपने इस निर्णय पर शिष्य आनंद के सम्मुख अफसोस भी प्रकट किया। यानी यहाँ पे देखिए क्या बताया गया है कि बुद्ध का जो बौद्ध धर्म है उसमें कहा गया है कि कोई व्यक्ति अगर दुखी है तो उसके दुख को यहाँ पे हटाया जाए, उसके दुख की समस्याओं को दूर किया जाए। तो यहाँ पे बुद्ध क्या था, यानी बुद्ध का जब समय काल था उस, उस प्रकार क्या था, उस प्रकार स्त्रियों का वर्चस्व नहीं था बल्कि पुरुषों का वर्चस्व समाज में बहुत ज़्यादा था और स्त्री लोग दबी कुचली रही थी, दुखी रहती थी, जिसके कारण उसका एक शिष्य था, उन्होंने कहा कि हे महात्मा, हे मेरे भगवान, आप स्त्रियों को भी बौद्ध धर्म में क्या दो, यहाँ पे अनुमति दे दो इसमें प्रवेश करने के। जिसके कारण यहाँ पे क्या हुआ कि बौद्ध यानी महात्मा बुद्ध ने बाद में चलकर स्त्रियों को भी बौद्ध धर्म में प्रवेश करने की अनुमति दे दी। बाद में वह अपने शिष्य पर अफसोस दर्शाया, कहा कि नहीं, मैंने बौद्ध धर्म में स्त्रियों को यहाँ पे आने की अनुमति दे दिया, जो बहुत मैं गलती किया, मुझे नहीं देना चाहिए था। लेकिन बुद्ध ने स्त्रियों को बौद्ध धर्म में अनुमति दे दिया था। किसके कारण? क्योंकि बौद्ध धर्म में लिखा हुआ है कि कोई अगर दुखी है तो उसके कल्याण करो, उसके दुख को हटाओ, जिसके कारण महात्मा बुद्ध को देना पड़ा था। चलिए देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन, जो कि आपका है एट नंबर। पुरुष जब नारी के गुण लेता है तो वह क्या बन जाता है? सिंपल क्वेश्चन है, तो आप लोग देखिएगा। पुरुष जब नारी के गुण लेता है तो वह महान बन जाता है, क्योंकि दिनकर जी के विचार से स्त्री तत्व सर्जनात्मक होता है। वह ध्वंस, विनाश, युद्ध जैसी पुरुषवादियों गतिविधियों के समानांतर सृजन, निर्माण, शांति और प्रेम का आधारभूत तत्व है। तो आप लोगों को यह क्वेश्चन तो समझ में आ रहा होगा, बार बार एक ही बात को क्यों बताऊं, तो आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं आगे, तो आगे देखिए आपका नाइन नंबर क्वेश्चन, पुरुष के गुण क्या है? तो आप लोग समझिएगा, पुरुष का गुण क्या है। साहस और शूरता पुरुष के प्रमुख गुण होते हैं, परंतु कल्पनाशीलता वह कोमल भावनाओं के अभाव में उसका स्वरूप युद्ध, हत्या, विनाश, आतंक, अत्याचार आदि के रूप में ध्वंसनात्मक प्रकृति का हो जाया करता है। यहाँ पे देखिए रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि पुरुष का जो मेन गुण है वह साहस है, सूर है, यानी सूरवीरता है, लेकिन वह कल्पना ऐसा ऐसा करता है, उसकी कोमल भावनाओं के अभाव में वह क्या कर लेता है, युद्ध कर लेता है, हत्या किसी को कर देता है, किसी पर अत्याचार करता है। जैसे देखिए अगर कोई व्यक्ति, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ तो आप लोग यहाँ पे समझिएगा। यहाँ पे क्या है देखिए, कोई भी पुरुष लोग है उनको अपनी साहस दिखाना चाहिए, कोई अपने आप को सूरवीर मानना चाहिए, लेकिन वह कल्पनाशीलता में बहुत सारे कोमल भावनाओं में घूम कर क्या करेगा, वह लड़की को छेड़ेगा। यह गलत है कि नहीं? उसके अंदर सूरवीर तो है लेकिन वह लड़की को छेड़ेगा, यह क्या है, गलत नीति है। यानी वह सूरवीर जो पुरुष का अच्छा गुण है उसको भी खराब कर देता है, वह किसी पर अत्याचार कर रहा है, यह सब क्या है, गलत है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बताया हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। देखिए भगवान राम भी सूरवीर थे, उन्होंने क्या किया, रावण भी सूरवीर था, रावण भी साहस था, लेकिन उन्होंने अत्याचार किया, भगवान राम ने उसको विनाश कर दिया, उसको युद्ध में हरा दिया। क्योंकि यहाँ पे भगवान राम ने अपने पुरुष होने के कारण अपनी जो साहस और सूरवीरता को दिखाया, वैसे गुण होने चाहिए, बल्कि रावण की तरह गुण नहीं होना चाहिए। यहाँ पे यही कहने का मतलब है। तो आपको समझ में आ गया होगा। देखते हैं अगले नंबर की क्वेश्चन। तो अगला नंबर क्वेश्चन देखिए आपका टेन नंबर, नारी में पुरुष का गुण और पुरुष में नारी का गुण होना चाहिए या नहीं। तो चलिए समझते हैं, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। दिनकर जी के अनुसार नारी में पुरुष का गुण और पुरुष में नारी का गुण अवश्य होना चाहिए, क्योंकि उसके अनुसार Ardhnarishlwar प्रवृत्ति का व्यक्तित्व एक संपूर्ण व्यक्तित्व होता है, यानी वैसा व्यक्ति ही पूर्ण है जिसके अंदर नर और नारी दोनों का गुण है, दोनों में एक दूसरे के गुणों की उपस्थिति उनकी सार्व सार्वत्रिक उन्नयन ही करती है, यानी सार्वत्रिक उन्नयन ही करती है यहाँ पे, यानी प्रत्येक पुरुष में नारी का गुण होना चाहिए, प्रत्येक नारी में पुरुष का गुण होना ही चाहिए। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। देखते हैं आपका अगला नंबर क्वेश्चन जो कि आपका है व्याख्या करने के लिए। इसी में सारे लोगों को डाउट होता है, तो आप लोग इसको समझिएगा। क्या है, प्रत्येक पत्नी अपने पति को बहुत कुछ उसी दृष्टि से देखती है जिस दृष्टि से लता अपने वृक्ष को देखती है। तो देखिए यह काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसकी व्याख्या करना है। तो चलिए थोड़ा सा टाइम लेकर काफ़ी आसान भाषा में आपको समझाता हूँ, तो आप लोग इसको समझिएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पत्नी चूंकि एक स्त्री होती है, यानी प्रत्येक पत्नी प्रत्येक वाइफ एक स्त्री होती है, अतः विवाह संस्था द्वारा पति उसे अपनी आश्रिता के रूप में स्वीकार करता है। यानी जो भारतीय समाज है उसमें जब यहाँ पे विवाह होता है तो उसमें जो पुरुष लोग होता है वह अपनी पत्नी को आश्रियता के मतलब है कि उसका खाने की जिम्मेवारी, उसके रहने सहने का जिम्मेवारी सभी के रूप में उसको स्वीकार करता है। वह उसके जीवन में संरक्षक, पोषक और उद्धारक की भूमिका में आने लगता है। अतः जैसे लता वृक्ष की माप के अनुसार ही अपनी वृद्धि को निश्चित कर पाती है, उसी प्रकार पत्नी भी अपने आश्रित आता पति की इच्छा पर ही निर्भर रह जाती है। यानी यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि अगर वृक्ष छोटा है तो उसकी लता भी, उसकी शाखा भी छोटी होगी, अगर वृक्ष बड़ा है तो उसकी लता भी बड़ा होगा। इसी प्रकार से जो प्रत्येक पत्नी है, प्रत्येक जो महिलाएं हैं, वह अपने पति के कहने के अनुसार ही चलती है। अगर उसके पति पर ही निर्भर रह जाता है कि मुझे जो खाना बनाने के लिए मिलेगा उसको करूँगा, जो मेरे देवता पति कहेंगे उसी को करेंगे, इसी पर वह आश्रित रहती है कि उसको जो पहनने के लिए मिलेगा उसी को पहनेंगे, जो खाने के लिए मिलेगा उसी को खाएंगे, जो उनको उसके पति देवता कहेंगे उसी को करेंगे, यहाँ पे उसी पर आश्रित रह जाता है। तो यह पंक्ति का मतलब है। तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन, और देखिए आपका यह लास्ट क्वेश्चन है जो आपका ख, जिस पुरुष में नारीत्व नहीं अपूर्ण है, इस कथन का हम लोगों को व्याख्या करना है। तो चलिए यहाँ पे समझते हैं। यहाँ पे क्या है, नारी सृजन कल्याण शांति का संकेत है, वह जीवन की संतुष्टि की शीतल हवा है। अतः यदि पुरुष के व्यक्तित्व में नारी गुण आ जाए तो वह भी महान हो सकता है, बिना इसके अपूर्ण है। यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर क्या कहते हैं कि जब तक कोई पुरुष में नारी का गुण नहीं आता है वह अपूर्ण होता है। क्यों अपूर्ण होता है? क्योंकि नारी लोग के अंदर ही शांति है, शीतल हवा है, यानी पुरुष को खुशी देने की क्या है, उनके अंदर गुण है। और जब तक पुरुष के अंदर नारी का गुण आएगा नहीं तब तक वह महान नहीं बनेगा और वह अपूर्ण रहेगा, वह अच्छा मनुष्य, अच्छा व्यक्ति नहीं बन सकता है। तो यहाँ पे आपको इस पंक्ति का मतलब समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। तो इसी के साथ आपका यह चैप्टर भी समाप्त हो जाता है, आपका Ardhnarisvara. यहाँ पे हम लोग सारे चीज़ को देख लिए हैं, यहाँ पे जो भी चीज़ आपको पढ़ाना था सारे चीज़ बता दिया हूँ। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार के डाउट होता है तो आपको जो नंबर दिया गया है उस पर आप लोग कॉल करके, मैसेज करके पूछ सकते हैं, आपका सारा डाउट क्लियर किया जाएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपका पूरा कोर्स कराने की गारंटी मेरी है, आप लोग टेंशन मत लीजिए। तीन चार महीना के अंदर ही हम लोग आपका हिंदी का सिलेबस समाप्त कर देंगे। उसके बाद आप लोग ऐसे अपनी तैयारी को करिएगा और आप लोगों को जब बोर्ड एग्जाम आते आते आप लोग हिंदी को इतना अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि आप लोगों को कम से कम दो नाइन्टी परसेंट नंबर तो आएगा ही आएगा। केवल आप लोग हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।